विद्यूत उत्पादन में उत्कृष्टता के साथ उत्कृष्ट परियावरन प्रबंधन की दृष्टी से एक क्लीनिस्ट विद्यूत स्टेशन है धर्मल पावर प्लान्ट से निकली फ्लाइ ऐश की उप्योगिता को एक नया आयाम दिया जा रहा है जिसके अंतरगत NTPC के इतिहास में पहली बार देश में पहले NTPC के कोईला आधारित विद्यूत स्टेशनों से निकली फ्लाइ ऐश को NTPC दादरी में एकत्र कर विभिन संभावित खरीदारों को उपलब्ध कराया जाएगा इसी क्रम में NTPC रिहंद से फ्लाई एश की पहली खेप विशेश प्रकार के BDAP वैगनों के रेक द्वारा 12 दिसंबर 2020 को NTPC दादरी पहुँची इस अवसर पर NTPC दादरी के समूह महाप्रबंधक श्री सी शिवकुमार बरिष्ट अधिकारियों के साथ उपस्थित रहे दादरी पहुचने पर BDAP अनलोडिंग एरिया से फ्लाई एश को एश हैंडलिंग प्लांट स्थित साइलों में एकठा किया जाता है साइलों से फ्लाई एश को समभावित उपभोकताओं के ट्रकों में लोड किया जाता है परियावरण के नियमों के प्रती सजग रहते हुए फ्लाई एश से लोड़िड ट्रकों को वाशिंग यूनिट से गुजार कर रवाना किया जाता है इस प्रोसेस में संभावित उपभोगताओं को फ्लाई एश उपलब्ध कराया जाएगा इस दोरान BTAP Unloading Area में सेफटी नियमों का आवश्यक रूप से पालन करना सुनिश्चित किया गया वैगनों से फ्लाई एश की Unloading के दोरान कर्मचारियों और अन्य व्यक्तियों को पेप टॉक के माध्यम से सेफटी नियमों को अपनाने की जानकारी दी गई साथी साइट पर उपस्थित कर्मचारियों को सेफटी की प्रति जागरू करने के उद्देश्य से सेफटी के नियमों को प्रदर्शित भी किया गया हमें आशा ही नहीं बलकि पूर्ण विश्वास है कि भविश्य में एश मैनेजमेंट के अंतरगत राक उपियोगिता की दिशा में ये नई पहल हमारे एश यूटिलाइजेशन और कुशल परियावरण प्रबंधन में लाभदायक साबित होगी